Hello dear students, I am teacher of classrooms. Today I am going to teach you English, part 16, chapter 1, limpy and jyoti. चलिए, हम लोगे स्टार्ट करते हैं, ट्रांस्लेशन कर रहते हैं, रीट करेंगे, one by one, SHE, SHE, SHE means, बहुत बाराद चुका है, SHE means वह, O, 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 Orange, O, P, N, Open, O, P, N, Open, Sorry, Open, Open means, खोलना, या खोला, Open means, खोलना या खोला, पैकेट, पैकेट मीन्स, पैकेट, पैकेट मीन्स, पैकेट को हिंदी में पैकेट बोलते हैं, वहा या उसने, उसने, उसने भी होल सकते हैं, वहा खोला पैकेट, वहा पैकेट खोला, तो वह कहीं न कहीं सहीं नहीं हो रहा न, SHE means वहा भी होता है, उसने पैकेट खोला क्या मतलब निकलेगा इसका means के निकलेगा उसने पैकेट खोला आया समझ में आया next चलिए next sentence there t-h-e-r-e there t-h-e-r-e there without phonic sound ने रीट करना होगा इसे t-h-e-r-e there there means वहाँ वहाँ टू t-w-o-r-tू टू means दो टू means दो प्रिटी प-r-e-p-r-e प्रिटी हमने बुकेबलरी नहीं लर्ण किया है प्रिटी प्रिटी means सुन्दर सुन्दर प्रिटी means सुन्दर फ्रॉक्स फ-रॉक्स फ्रॉक्स फ्रॉक्स means फ्रॉक्स फ्रॉक्स means फ्रॉक्स ही होती है हिंदी में भी फ्रॉक्स ही होती है in in means in means अंदर उसके अंदर it it means यह it means यह अब मीन्स के निकला वहाँ दो सुन्दर फ्रॉक अंदर और सुरी है आर मीन्स है ए आरी आर आर मीन्स है तो वहाँ क्या है वहाँ है दो सुन्दर फ्रॉक अंदर ये ये इसका मतलब क्या निकला इट मीन्स यह भी होता है और इसमें भी होता है इसमें, इसमें क्या है? इसके अंदर तो दो फ्राउक हैं, वो जो पैकेट उसने खोला था, वहाँ दो सुंदर फ्राउक, इसमें देरार का मतब हुआ, इसमें तो दो फ्राउक हैं का means निकला, वहां दो सुंदर frog इसके अंदर और अंदर हैं. यहां समझ आया? या फिर अगर हम simple way मेरे बोल सकते हैं कि यहां तो दो सुंदर frog हैं. यहां दो सुंदर frog हैं. समझ आया? यहां कोई confusion? I think कोई confusion ने होता होगा. आप next sentence पर चलेंगे next चलिए next sentence है mother mother means ma mother means ma made ma add made means बनाया ma ने इसे बनाया ma ने बनाया them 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 means उने ma ने उने बनाया है for for means के लिए के लिए किसके लिए बनाया है aunt aunt means चाची प्रेमास ये एस लगा है प्रेमास तो प्रेमा तो प्रेमा ही रहता है प्रेमास जैसी जिवालब को मला लाखे और एस लगा दे तो प्रेमा की चाची प्रेमा के के Children means chill Children means बच्चे चाची प्रेमा ने उन्हें बनाया है या बनाया था किसके लिए चाची प्रेमा के बच्चों के लिए क्या मीन्स निकला इसका माने उन्हें जो फ्रॉस्ट थी न माने उन्हें चाची प्रेमा के बच्चों के लिए बनाया है आया समय में कोई प्रॉब्लम या कोई प्रॉज़न नहीं होगा सभी को ट्रांस्लेशन आ रहा हुआ समझ में अगर कोई प्रॉब्लम है समझ नहीं आ रहा है तो मैं आपको मैसेज कीजिए और होंबक कम्प्रीट समय पर केव कम्प्रीट कीजिए तेंक ये